हेलो गाइस गुड मॉर्निंग ये मेरे मायके का ब्लॉग है। सुबह सुबह का टाइम है यहाँ पे हार्दिक और पापा और मेरी दी का बेटा चाय पी रहे हैं।
আমি যামগে নহয় নাথাকো নহয় কাইলৈ।
तो गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। तो चाय वाय पीना हो गया। तो हमारे घर के पास में ही ये है हमारा घर और घर के जस्ट बगल में एक पॉन्ड है, एक तालाब है छोटा सा। जब भी बारिश का टाइम होता है, फुल पानी रहता है यहाँ पे, बट अब बारिश का टाइम नहीं है, सूखे का टाइम है। ये देखिए हमारे घर के आसपास का नज़ारा। तो हार्दिक जब भी आता है, ये तालाब सूखा हो या पानी से भरा हुआ हो, इसके पास ही बैठा रहता है और खेलता रहता है, कूदता रहता है।
দিব আইতাই এইবোৰ জাতি জোং পেলাই থকা।
ये है हार्दिक। <laughs> अभी सुबह सुबह का टाइम है, जस्ट ही चाय पी हूँ। तो हाँ उसके बाद हम हाँ, चले गए थे हमारा जो खेत वगैरह है वो सब देखने के लिए। जब भी मैं घर आती हूँ, मायके आती हूँ, बस यही जगह में घूमती रहती हूँ।
ক'তনো সাপ দেখিলা? সেই নহয় সাপ।
यहाँ पे मेरे दी के बेटे ने सांप देख लिया था तो उसी को देख रही थी कि कहीं सांप है क्या नहीं या उसका भ्रम है।
হয় জানো?
तो हाँ मेरी दी भी आ गई थी। तो हम जा रहे हैं सुबह सुबह ही, अभी सुबह नौ साढ़े नौ हुए होंगे। आ, बहुत ये हमारे गांव का पूरा खेत है। जैसे कि बताया ही हूँ, हाथी बहुत ज़्यादा आता है यहाँ पे, तो इसके कारण से इस बार लोगों ने धान नहीं लगाया है, यहाँ पे धान लगाते हैं। <clears throat> और हमारा जो खेत है उसके बीचों बीच में ही सरकार ने एक रास्ता बनाया है ताकि लोगों को शॉर्टकट भी मिले हाईवे तक जाने के लिए। तो दिखाएंगे वो रास्ता भी कैसा है। आ, तो आज सुबह सुबह मन किया कि पूरा गांव घूम लूँ, नहीं तो मैं फिर अगर आ, तेजपुर आ गई, सिटी में आ गई तो ये सब तो बहुत ज़्यादा मिस करूँगी। और ये भी एक बहुत बड़ा सा पॉन्ड है, तो तालाब है, इसके आसपास बगल में ही मतलब हाथी घूमते रहते हैं, दिन में भी कभी घूमते रहते हैं, रात में भी। तो यहाँ पे मैं हूँ, दी है और हार्दिक का बेटा है। तो यहाँ पे जितने भी गड्ढे टाइप का कुछ देख रहे हो ना, तो हाथी के पैरों के निशान है। ये रास्ता ना न्यूज़ से बनाया था सरकार ने, तो एकदम प्लेन वाला था, एकदम प्लेन वाला। हाथी उधर से उधर क्रॉस होते होते ना पूरा रास्ता ऐसा कर दिया है। जगह जगह देख सकते हो हाथी के बड़े बड़े पैरों के निशान है यहाँ पे। तो मैंने आ, दी को बोला था कि थोड़ा सा वीडियो बना दो, रुक जाओ।
অ ভুৱন পৰিলে একদম ভৰি ভাগিব।
तो ये देखिए बहुत अच्छा लगता है आके, अगर प्लेन होता तो और भी अच्छा लगता, बट क्या कर सकते हैं। ये देखिए पूरा इलाका, कहीं पे दूर दूर तक कोई इंसान भी नहीं है, बट हाँ गांव का गांव का एरिया है।
অ হ'ব তোন দ।
और ये देखिए ताज़ा ताज़ा हाथी के पैरों के निशान है।
हाँ एकदम देख के मतलब डर जैसा लग रहा है ना। ये देखिए कितने बड़े बड़े हाथी के पैरों के निशान है यहाँ पे। तो ना पूरा मतलब रास्ता हाथी ऐसे इधर से उधर क्रॉस होते होते ही खराब कर दिया। बट ऑप्शन भी क्या है, उन लोगों को जाने के लिए भी तो कोई रास्ता चाहिए। फिर वहाँ से आ गई, नहा धो लिया, हार्दिक ने खाना पीना भी कर लिया।
ব'লা শুন কৃষ্ণ।
और ये हमारे घर का, हमारे गांव का नामघर है, मंदिर है। तो हार्दिक को बोला थोड़ा सा नमस्ते कर लो भगवान जी को।
আইতা ৰ'বা আকৌ। আইতা ৰ'বা কোৱা দৌ মা যোৱা।
<clears throat> आगे आगे मेरी मासी और मेरी माँ चल रही है हमारे खेत में। जितना इलाका सुबह दिखाया था उस इलाके में खेती नहीं हो पा रही है जहाँ पे हाथी आते हैं, बट अभी जो इलाका दिखाऊंगी वो घर के पास है और रास्ते के साइड में ही है, तो वहाँ पे थोड़ा बहुत खेती कर रहे हैं, धान वगैरह लगा रहे हैं।
মাতি দিয়া। ঐ চাইডত চাইডত।
तो उसी धान को आज कटाई चल रही है। तो हाँ, मम्मी के साथ और मासी के साथ, साथ में हार्दिक हम जा रहे हैं थोड़ा सा देखने के लिए। मुझे मिलता नहीं है मौका, हाँ, धान की रोपाई हो, कटाई हो, कुछ भी हो, आने के लिए, देखने के लिए।
ক'ত? মই আগলে মই আগলে বুলিও ভাবিছিলো হ মাহী।
तो ये देखिए घर के पास में ही है। हाँ, तो यहीं पे मतलब आई हूँ। हाँ, लोगों को लगा के रखा है काटने के लिए धान वगैरह, तो यही बहुत धान देखने को मिलेगा।
অ এইকেইডাল কেঁচা হৈ আছে। উম
नहीं तो सुबह जिस जगह गई थी उस जगह भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा धान देखने को मिलते हैं, अगर हाथी हाँ का वो प्रॉब्लम नहीं होता।
উম। যোৱা যোৱা মানে যোৱা যোৱা। গৰু আছে চাবা হা।
तो हार्दिक तो यहाँ पे फुल मस्ती कर रहा है, फुल मज़े कर रहा है।
অ গ'লেন
<clears throat> ये देखिए मेरी मासी और मेरी माँ हाँ, और मेरी दी का बेटा सभी जा रहे हैं और पास पीछे पीछे मैं भी जा रही हूँ।
চাহ আছে জানো?
अच्छा लग रहा है, बहुत ही मस्ती कर रही है, पर धूप भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा धूप है। इसके बाद यहाँ से जाके और एक प्लानिंग भी है हमारी, तो प्लानिंग नंबर टू, तो प्लान नंबर टू है मछली पकड़ना।
এই দেখোন এই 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 এই
सुबह जो हमारे घर का आप लोगों को तालाब दिखाया था, वहाँ पे हार्दिक का भी बहुत मन था मछली पकड़ने का, और थोड़ा सा यहाँ पे मछली भी है आ, क्योंकि पानी गंदा हो चुका है, सूख चुका है, अभी सूखे का टाइम है, बारिश अभी होगी नहीं।
এখন টান যা দে ওলাব যা।
हाँ, तो भाई ने सोचा कि मछली पकड़ लेते हैं। बहुत सारे मछली को यहाँ पे डाला गया था। आ, शायद इस वीडियो में आप लोगों को मैं मछली का वो नहीं दिखा पाऊँ क्योंकि वीडियो लंबा करने का उतना मन नहीं है।
এয়ে দিয়ক। তলটো অ তেনেকে টাইট কৰা অকমান।
आ, आज के वीडियो में आप लोग को मछली पकड़ना का ही थोड़ा बहुत दिखाऊंगी। यहाँ पे मेरा भाई और मेरी दी का बेटा मछली पकड़ रहा है, बट मेरी दी का बेटा छोटा है ना, उसको नहीं आ रहा है।
কাইট সোমালে হাতত।
तो नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोगों को दिखाऊंगी कि कितना मछली पकड़ा है और कितना हुआ है।
পিতৈয়ে যে দলিয়াই নাথাকিবি মাছ সোপা।
Bye bye.